तमाम अटकलों के बीच अब राज्य निर्वाचन आयोग ने nagar nikay chunav की तिथि घोषित कर दी है और ये घोषणा कल देर शाम की गई। Bihar में अब दो चरणों में nagar nikay chunav होगा। राज्य निर्वाचन आयोग की घोषणा के बाद अब 18 दिसंबर को प्रथम चरण का मतदान किया जाएगा। वहीं वोटों की गिनती प्रथम चरण की 20 दिसंबर को होगी। साथ ही दूसरे चरण के वोट 28 दिसंबर को दिए जाएंगे तथा मतगणना 30 दिसंबर को होगी और बाकी सभी कार्यक्रम 9 सितंबर को जारी अधिसूचना के अनुरूप ही रहेगा, उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया। यानी कि मतदान की अवधि, मतगणना का समय, प्रथम व द्वितीय चरण में जिन निकायों में चुनाव होना था यह सब पूर्ववत ही रहेगा, बस बदल गई है तो मतदान और मतगणना की तारीख। कोर्ट के आदेश के अनुसार सरकार ने पिछड़ा वर्ग को आरक्षण देने के लिए समर्पित आयोग का गठन किया और आयोग ने अपनी रिपोर्ट नगर विकास एवं आवास विभाग को सौंप दी है और इस रिपोर्ट को सौंपने के बाद आयोग ने चुनाव की तारीखें भी सार्वजनिक कर दी और इसके अनुसार जो चुनाव में वही प्रत्याशी लड़ेंगे जिनके नामांकन स्क्रूटनी नाम वापसी के बाद वैध पाए गए थे और जिन्हें सिंबल भी अलॉट हो चुका है, यानी ना उम्मीदवार बदलेंगे और ना ही उन्हें मिला सिंबल। नए सिरे से नामांकन की प्रक्रिया भी नहीं होगी और सभी नगर पालिका निर्वाचन पदाधिकारियों को इस आशय की सूचना प्रत्याशियों को देने का निर्देश भी आयोग ने दे दिया। साथ ही चुनाव के संबंध में पहले दिए गए सभी आदेश यथावत लागू होंगे, जिसे कहीं भी कोई भ्रम हो वह आयोग से यथाशीघ्र मार्गदर्शन प्राप्त कर सकता है। और 9 सितंबर को जारी अधिसूचना के वक्त जारी आदर्श आचार संहिता भी प्रभावी है और चुनाव खत्म होने तक प्रभावी रहेगा। तो आपको बता दें कि जो तमाम प्रत्याशी हैं जिन्होंने पहले अपना नामांकन भरा था वही प्रत्याशी सिर्फ चुनाव लड़ेंगे, बस तारीखें बदली है, नियम कानून प्रत्याशी सिंबल सभी जो है वो कहीं ना कहीं वही है, यानी कि बस तारीख में बदलाव हुआ है। और patna जिला की बात करें तो patna जिला में पहले चरण में patna जिले की 10 नगर परिषद और 2 नगर पंचायत क्षेत्र में 18 दिसंबर को मतदान होगा और दूसरे चरण में patna नगर निगम क्षेत्र के सभी 75 वार्डों में 28 दिसंबर को वोटिंग होगी, यानी कि patna नगर निगम का जो मतदान है वो 28 दिसंबर को होगा। और जो प्रत्याशी हैं वो नहीं बदले हैं, ना सिंबल बदला है, बस बदल गई है तो मतदान की तारीख, क्योंकि patna हाईकोर्ट ने जो सुनवाई की थी और सीधे तौर पर यह कहा था कि जो सुप्रीम कोर्ट का ट्रिपल टेस्ट है उसे पालन नहीं किया गया, आरक्षण के लिए अति पिछड़ा आयोग नहीं बनाया गया और इसी वजह से राज्य निर्वाचन आयोग ने चुनाव रद्द कर दिया था। लेकिन जैसे ही अति पिछड़ा आयोग की रिपोर्ट सर राज्य निर्वाचन आयोग को मिली, सीधे तौर पर तिथि की घोषणा राज्य निर्वाचन आयोग ने कर दी है। तो तमाम जो प्रत्याशी हैं वो अब अपना दमखम भरना शुरू कर चुके हैं। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे TheHdNews के साथ और देखते रहे TheHdNews.